Hello and welcome to Great Online Academy. Great Academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है MD Shami. आज के इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले जानेंगे डाटा को रिड्यूस करने के लिए कौन-कौन से टेक्निक्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं ताकि डाटा स्टोरिंग कैपेसिटी को हम लोग इंक्रीज कर सकें। और साथ में ही हम लोग जानेंगे फैक्टर एनालिसिस और क्लस्टर एनालिसिस में क्या-क्या मेजर डिफरेंसेस हैं। इसके बाद हम लोग जानेंगे डाटाबेस मार्केटिंग। साथ ही में हम लोग जानेंगे डाटाबेस मार्केटिंग के दो इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, स्टैटिस्टिकल एंड लॉजिस्टिकल। देखिए बच्चों, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डाटा रिडक्शन टेक्निक और डाटाबेस मार्केटिंग। इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं एक या दो नंबर के। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और एक एक पॉइंट को आप समझते चलिएगा। मैं बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा ताकि आप एक से दो नंबर के जो क्वेश्चंस आएंगे आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। देखिए, पहला टॉपिक है डाटा रिडक्शन टेक्निक्स। तो डाटास को हमने कलेक्ट किया, कलेक्ट करने के बाद डाटास को स्टोर करना होगा। तो डाटा को स्टोर करते समय अगर हमने कुछ पॉइंट्स पे ध्यान नहीं दिया, जैसे अरेंजमेंट, तो डाटास को आप स्टोर करते गए, स्टोर करते गए, स्टोर करते गए, तो ये सर्वर क्या होता है, हैंग हो जाता है। तो सर्वर के मेंटेनेंस के लिए अगर हम किसी कंपनी को लगाएंगे तो वो कितने डाटा को देखेगा, एक ही डाटा को देखने के लिए इतना टाइम नहीं होगा, तो मेंटेनेंस कॉस्ट हमारा बढ़ जाएगा। तो ये जो डाटाज है हमारे पास, जब हमें ज़रूरत होगी निकालने की तो हम उसे निकाल भी नहीं पाएंगे। कितने सारे प्रोसेस का वो हमको देखना होगा। जैसे मान लीजिए अगर लाइब्रेरी है तो लाइब्रेरीज, लाइब्रेरीज में अगर बुक्स को डायरेक्टली हम फेंक दें या ऐसे ही अगर हम डायरेक्टली रख दें तो क्या होगा कि जब आप साइंस की बुक खोजने जाओगे, साइंस में अगर आप केमिस्ट्री की बुक खोजने जाओगे, उसमें अगर किसी राइटर का बुक खोजने जाओगे, अरिहंत का खोजने जाओगे, तो क्या होगा कि एक प्रॉपर वे में तो बुक्स अरेंज है नहीं, आपको कितना टाइम लग जाएगा एक बुक को खोजने में, उतने टाइम में आप उस बुक के कई टॉपिक्स को पढ़ लेते। तो इसी तरीके से अगर हम लोग सीआरएम में करें तो सीआरएम की इफिशियंसी रिड्यूस होगी, सर्वर पे लोड पड़ेगा, मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ेगा। तो हम लोग सीआरएम में सारी चीज़ों को रिड्यूस करने के लिए दो टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं, factor analysis and cluster analysis. Factor analysis क्या होता है कि इसमें सारे डाटाज में से कॉमन फैक्टर को निकाल के एक फाइल में स्टोर कर देते हैं और क्लस्टर एनालिसिस में सिमिलर क्लस्टर्स को एक साथ ग्रुपिंग करके उनके हम क्लस्टर्स बना लेते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहले समझते हैं फैक्टर एनालिसिस को। फैक्टर एनालिसिस में देखिए, अगर आप किसी होटल में गए तो आपसे छः फॉर्म भरवाया, waiting time, cleanliness, staff behaviour, taste of food, food temperature और फ्रेशनेस ऑफ फूड। ये सारी जानकारी वो आपसे लेगा ताकि आपको अच्छी सर्विस दे सके, आपको अच्छी फूड क्वालिटी दे सके। तो इन छः फॉर्म्स को भरवाएगा तो ये आपका भी समय जाएगा, उनके लिए भी लेंदी रिकॉर्ड्स होगा, रिकॉर्ड्स को रखने में बहुत सारी परेशानी होगी, कौन सी फाइल कब मिस हो जाए ये पता नहीं चलेगा। तो ये क्या करते हैं कि अगर हम लोग कॉमन फैक्टर को लेके इसको एक ही फाइल बना दें, जैसे सर्विस अगर हम ले लें तो सर्विस में क्या क्या आ जाएगा, waiting time, cleanliness, staff behaviour. तो इन तीनों चीज़ों को हमने एक फाइल में स्टोर कर दिया। तो डायरेक्टली अगर हमको डाटा निकालना होगा कि हमारे जो कस्टमर हैं उन्होंने क्या क्या फीडबैक दिया है, वेटिंग टाइम कितना है, या क्लीननेस कैसा है, या स्टाफ बिहेवियर कैसा है, तो इससे क्या हुआ कि हमारा टाइम भी कम लगा, डाटा स्टोरेज कैपेसिटी भी बढ़ गई और सारी चीज़ें आसान भी हो गई। इसी तरीके से फूड क्वालिटी में तीन चीज़ों को ले लिया, taste of food, food temperature और फ्रेशनेस ऑफ फूड। मतलब ये क्या करता है कि कॉमन फैक्टर्स को एक साथ ले लेता है और उसको एक फाइल में स्टोर कर, कर देता है। तो एक बात पे आप लोग ध्यान दीजिए, डाटा रिडक्शन टेक्निक में हम लोग डाटाज को रिड्यूस नहीं करते हैं, उनका ग्रुपिंग करके फैक्टर एनालिसिस करके फाइल साइज को रिड्यूस करते हैं, डाटा हमारे पास उतना ही होता है। नेक्स्ट डाटा रिडक्शन टेक्निक है क्लस्टर एनालिसिस। क्लस्टर एनालिसिस में हम लोग क्लस्टरिंग करते हैं, सिमिलर क्लस्टर्स को अरेंज करके एक क्लस्टर बना लेते हैं। क्लस्टरिंग का मतलब जनरल क्लासिफिकेशन जो हमारे आसपास मौजूद है उन्हीं चीज़ों को लेके हम क्लासीफाई करते हैं। जैसे देखिए, आपने देखा होगा बायोलॉजी में प्लांट्स जब किंगडम आपने पढ़ा होगा और एनिमल किंगडम, तो उसमें स्पीसीज और उनके क्या-क्या टाइप्स हैं उन किंगडम्स के आधार पे उनको क्लासीफाई कर लिया जाता है। ऐसे ही एनिमल्स में स्पीसीज और किंगडम के आधार पे क्लासीफाई कर लिया जाता है। और आपने देखा होगा टीवी में नए नए ग्रुप्स बना दिए जाते हैं, किड्स चैनल हो गया, एंटरटेनमेंट चैनल हो गया, न्यूज़ चैनल हो गया। तो इन सारी चीज़ों का ग्रुपिंग जो किया जाता है, किड्स चैनल में तो सिर्फ किड्स कार्टून ही होंगे, न्यूज़ चैनल में सिर्फ न्यूज़ चैनल होगा, पर न्यूज़ और किड्स चैनल में कोई सिमिलैरिटी नहीं है। इसी तरीके से हम लोग सीआरएम में डाटाज का क्लस्टर बनाते हैं, बट जो, जो डिफरेंट क्लस्टर्स होते हैं उनमें कोई सिमिलैरिटी नहीं होती है, पर एक क्लस्टर जो होता है अपने में ही जो क्लस्टर्स होते हैं उनमें सिमिलैरिटी होती है, पर डिफरेंट क्लस्टर में कोई सिमिलैरिटी नहीं होती है। जैसे अगर आपने देखा होगा हेल्थ सेक्टर में हमारा जो एम है वो है हेल्थ प्रोवाइड करना। तो हेल्थ सेक्टर में जब हम लोग जाएंगे, जब क्लिनिक खोलेंगे, तो ये जनरल इन्फॉर्मेशन हमारे पास पहले से मौजूद होती है। जैसे क्लिनिक साइकिन्स हो गए, क्लिनिक साइकिन्स जो जल्दी क्लिनिक जाना पसंद नहीं करते हैं वो डायरेक्ट हॉस्पिटल जाएंगे, बड़े डॉक्टरों के पास जाएंगे। कुछ होते हैं जो नेचुरलिस्ट होते हैं, जो नेचर पे ज़्यादा बिलीव करते हैं, वो प्राकृतिक चीज़ों का सेवन करते हैं और नेचुरली ठीक होना चाहते हैं। कुछ होते हैं ट्रेडिशनलिस्ट होते हैं। तो ये जो इन्फॉर्मेशन, ट्रेडिशनलिस्ट मतलब हो गया कि जो एक कंपनी का को प्रेफर करते हैं, उसके लिए भले ही उनको ज़्यादा पेमेंट देना पड़े पर वो उसी कंपनी का दवा लेंगे। कुछ लोग जेनरिक होते हैं, कुछ लोग इंडिपेंडेंटली हेल्दी होते हैं, मतलब वो अपने ही सिर्फ हेल्थ के लिए कंसर्न होते हैं, फैमिली के हेल्थ के बारे में कंसर्न नहीं होते हैं। अब कुछ लोग फैमिली कंसर्न भी होते हैं, फैमिली सेंटर्ड भी होते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास मौजूद है, तो इनका हमने क्लस्टर्स बना लिया। अब देखिए, जब हमने इसका क्लस्टर बना लिया तो जब डाटा को हम लोग रिड्यूस करेंगे, क्लस्टर बनाया, तो अब इसमें फैक्टर एनालिसिस भी हम लोग लगा लगा देंगे। जैसे मान लीजिए अगर वो फैमिली सेंटर्ड है तो फैमिली सेंटर्ड है तो कितने एज ग्रुप का है या वो किन किन चीज़ों को प्रीफर कर रहा है, तो फैक्टर एनालिसिस जब हम लगा देंगे क्लस्टर में तो वो फाइल साइज क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, जब हमने फैक्टर एनालिसिस को पढ़ा तो यहाँ पे छः छः क्लस्टर थे हमारे पास, तो छः क्लस्टर्स को हमने तीन तीन में डिवाइड करके दो फाइल बना लिया, दो ऑब्जर्वेशंस बना लिया। अब अगर हमको इसको और रिड्यूस करना होगा तो इन दोनों को हम एक क्लस्टर बना देंगे, सर्विस एंड फूड क्वालिटी को एक क्लस्टर के फॉर्म में डाल देंगे, तो हमारा जो डाटा क्या होगा वो टोटली रिड्यूस होगा। तो इस तरीके से सारे डाटा रिडक्शन टेक्निक्स इस्तेमाल किए जाते हैं सीआरएम में, ताकि डाटा को हम रिड्यूस कर सकें और सीआरएम की इफिशियंसी को बढ़ा सकें, और ताकि डाटा लेंदी ना हो और हमारे लिए भी बहुत ही इफिशियंट हो, हमारा मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो। तो चलिए हम लोग समझते हैं फैक्टर एनालिसिस और क्लस्टर एनालिसिस में क्या डिफरेंसेस है। एक कंपनी का हम लोग एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए आप कंपनी के एम्प्लॉय हैं, तो आप ऑफिस लेट जाते हैं या जल्दी जाते हैं, वहाँ के वाईफाई को यूज करते हैं या, या नहीं, या कंपनी के बस का इस्तेमाल करते हैं कि नहीं, या संडे को छुट्टी लेते हैं, या आप उनके वहाँ के खाना खाते हैं कि नहीं कैंटीन का। नंबर ऑफ डायमेंशन जो है वो रिड्यूस हो गया, आपके नाम का फाइल बना और सारा डाटा उसमें चला गया। अब क्लस्टरिंग में क्या करेंगे हम लोग, क्लासिफिकेशन करेंगे। जैसे मान लीजिए अगर हम सर्च किए कि संडे को किसने छुट्टी लिया, तो वहाँ पे भी आपका नाम आ गया। वाईफाई किसने इस्तेमाल किया तो वहाँ पे भी आपका नाम आएगा। और सन ओवर टाइम कौन कर रहा है तो वहाँ पे भी आपका नाम आएगा। ट्रैवलिंग कौन कर रहा है तो वहाँ पे भी नाम आपका आ जाएगा। तो इस तरीके का जो क्लासिफिकेशन होगा, इन सारे जगहों पे आपका डायरेक्टली नाम चला जाएगा। पर फैक्टर में क्या होता है कि एक ही नाम में सारा फाइल आ जाएगा, पर क्लस्टरिंग में हमको एक पर्टिकुलर फैक्टर को, ऑब्जर्वेशन को सर्च करना होगा, जिसमें बहुत सारे नाम आएंगे तो आपका भी नाम होगा उसमें। तो इन दोनों में यही डिफरेंस है। अब अगला क्या है, इंटरडिपेंडेंट टेक्निक। मतलब जब हम क्लास आपके नाम का फाइल बना दिए तो जो चीज़ें आपसे जुड़ी हुई हैं उन्हीं चीज़ों का इन्फॉर्मेशन उसमें स्टोर है। तो ये सारी चीज़ें इंटरडिपेंडेंट होती हैं। और इसमें क्या होगा क्लस्टरिंग में कि जो इन्फॉर्मेशन होती है हमें पहले से पता नहीं होता है। जैसे हमने संडे को सर्च किया कि संडे कौन कौन छुट्टी लिया, तो इसमें वहाँ पे भी आपका नाम है, और बस किसने, बस में किसने ट्रेवल किया तो वहाँ पे भी आपका नाम है, वाईफाई किसने यूज किया तो वहाँ पे भी आपका नाम है। तो इसमें क्या है, हमको पहले से पता नहीं होता कि किसने किसने छुट्टी लिया या किसने वाईफाई यूज किया या किसने बस में ट्रेवल किया या किसने कैंटीन में खाना खाया। तो इन सारी चीज़ों को पर्टिकुलरली एक हमको सर्च करना होता है। पर फैक्टर एनालिसिस में क्या होता है कि डायरेक्टली हम आपके नाम के फाइल में जाएंगे और आपसे जुड़ी हुई सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएंगे। अब अगला जो है मेन ऑब्जेक्टिव जो है फैक्टर एनालिसिस का, ये क्या करती है, सारे सेट्स और कॉमन वेरिएबल्स को आपस में एक दूसरे से कोरिलेट करती है और डाटा को रिड्यूस करती है। क्लस्टर एनालिसिस में क्या होगा कि जो अलग-अलग विभिन्नताएं हैं उनको क्या करेगी, एक सेट में स्टोर कर लेगी। जैसे आपने, मैंने बताया आपको कि संडे को छुट्टी किसने लिया, तो वहाँ पे भी आपका नाम आया, और वाईफाई किसने इस्तेमाल किया, तो ये अलग-अलग जो भिन्नताएं हैं ये सारे डाटा सेट में स्टोर हो जाती है। पर फैक्टर एनालिसिस में क्या होता है कि सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी होती है, आप ही के नाम के फाइल में सारा इन्फॉर्मेशन है तो वहाँ से डायरेक्टली निकल जाएगा। फैक्टर एनालिसिस जो है सिंप्लीफिकेशन का फॉर्म है। जैसे आपके सारे इन्फॉर्मेशन को हमने आपके नाम का फाइल बना के स्टोर कर दिया तो वहाँ पे क्या है, सिंप्लीफाइड फॉर्म बन गया, डायमेंशन रिड्यूस हो गया, तो सारी चीज़ें क्या है, सिंप्लीफाइड फॉर्म है। इसी तरीके से क्लस्टरिंग में क्या है कि सारा कैटेगरीज बना हुआ है, अलग-अलग क्लासिफिकेशन बना हुआ है कि संडे को किसने छुट्टी लिया, अगर हमको पता करना है किन किन लोगों ने छुट्टी लिया या किन किन ने वाईफाई इस्तेमाल किया, तो डायरेक्टली हम सर्च करके उन सारे का नाम पता कर लेंगे। अगला जो है मेन जो एबिलिटी है फैक्टर एनालिसिस का, फैक्टर एनालिसिस क्या करती है, वाइड रेंज ऑफ डाटा को एक आपका नाम बना के, एक फाइल बना के उसमें स्टोर कर लेती है, तो डाटा क्या होते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं। क्लस्टर एनालिसिस का ऑब्जेक्टिव क्या है कि अलग-अलग क्राइटेरिया बना दिया अपने अकॉर्डिंग, तो वो क्लासिफिकेशन में आपका जहाँ जहाँ नाम होगा वो सारे नाम आपके वहाँ पे आ जाएंगे, जिन जिन लोगों का नाम होगा वहाँ पे भी आ जाएगा। तो इससे हमको क्या होगा कि जैसे हमको पता करना है कि संडे को किस छुट्टी लिया, तो डायरेक्टली हम पता कर सकते हैं कि हमारे कंपनी में कौन-कौन से एम्प्लॉय ने छुट्टी लिया, तो ये अलग कैटेगरी बना दिया हम लोगों ने। तो हर एक व्यक्ति का एक फाइल का नाम बना हुआ है जिसमें उसका डाटा स्टोर है। तो इन तरीकों से क्या होता है कि ये फैक्टर एनालिसिस और क्लस्टर एनालिसिस हम लोग करते हैं और यहाँ से डाटा को इन्फॉर्मेशन निकालते हैं। इसी तरीके से अगला पॉइंट है कि फैक्टर एनालिसिस में वेरिएबल्स का रिडक्शन करते हैं। जैसे आपके नाम के इतने सारे इन्फॉर्मेशन थे तो मैंने उसका फाइल बना दिया, तो नंबर ऑफ वेरिएबल्स क्या हुआ यहाँ पे रिड्यूस हो गए। तो जहाँ जहाँ आपका इन्फॉर्मेशन था तो एक ही फाइल में आ गया। और जो क्लस्टर एनालिसिस में है अलग-अलग ऑब्जर्वेशंस को हमने रिड्यूस कर दिया। जैसे सारे नाम का जो इन्फॉर्मेशन हमने फाइल बनाया तो उसमें क्या हुआ कि ऑब्जर्वेशंस को ही रिड्यूस कर दिया। आप लोग समझ गए होंगे कि फैक्टर एनालिसिस और क्लस्टर एनालिसिस में क्या डिफरेंस है। अब हम लोग चलते हैं अगले टॉपिक पे, डाटाबेस मार्केटिंग। अब हम लोग समझते हैं डाटाबेस मार्केटिंग इन सीआरएम।
डाटाबेस मार्केटिंग बहुत ही लेटेस्ट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है। ये सारे मार्केटिंग टेक्निक्स को फेल कर चुका है। डाटाबेस मार्केटिंग हमारे सीआरएम सॉफ्टवेयर का हार्ट कहा जाता है, क्योंकि डाटाबेस मार्केटिंग जब हम करते हैं तो ये हमें एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है कि अपने कस्टमर को हम कैसे रिटेन करें, कैसे अपने कस्टमर के सारे नीड्स को प्रोवाइड करें। पहले क्या होता था कि हमें डोर टू डोर जाके ऑफर्स को बताना होता था, पैम्पलेट्स बांटने होते थे, तो इसमें बहुत टाइम जाता था और तब तक ऑफ़र भी निकल जाता था। लेकिन डाटाबेस क्या करता है कि जैसे ही हम ऑफ़र निकालते हैं, जो कस्टमर हमसे जुड़े हुए हैं उनको हमारे प्रोडक्ट्स की, हमारे ऑफ़र्स की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाती है। तो इससे हमारा जो मार्केटिंग है वो बहुत जल्दी इम्प्रूव होता है। देखिए, जब कोई इंडस्ट्री डाटाबेस मार्केटिंग करती है तो कुछ डाटाबेस मार्केटिंग के की पॉइंट्स को नोट करती है, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट इससे क्वेश्चंस आते हैं, तो आपके क्वेश्चंस ना छूटे। चलिए हम डायग्राम में समझते हैं कि कौन-कौन से की पॉइंट्स को इंडस्ट्री जो है नोट करती है। सबसे पहला की पॉइंट है कि कौन से मार्केट को हम लोग टारगेट करें। जब हमें कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है तो मार्केट डिसाइड करना होता है कि किस मार्केट में अपने प्रोडक्ट्स को लॉन्च करें। तो जब मार्केट को हम लोग टारगेट करेंगे तो ये देखेंगे कि वहाँ पे कंपटीशन कम है कि ज़्यादा है। कम कंपटीशन मार्केट में अगर लॉन्च करते हैं तो हमारे प्रोडक्ट के लिए एफिशिएंट होगा और हमारा प्रोडक्ट जल्दी वहाँ पे सर्वाइव कर जाएगा और वो बिक जाएगा कस्टमर्स के ज़रिए। ठीक है, अगला पॉइंट जो नोट करती है कि हम ऑफर्स जनरेट किए अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए, जो ऑफर्स हम जनरेट किए कौन सा ऑफर ज़्यादा इफेक्टिव है, थर्टी परसेंट वाला ज़्यादा इफेक्टिव है कि फोर्टी परसेंट ज़्यादा इफेक्टिव है या सिक्सटी परसेंट ज़्यादा इफेक्टिव है। तो इसके रिस्पॉन्स को भी कंपनी नोट करती है। अगला जो हम लोग पॉइंट नोट करेंगे कि कौन सा चैनल जो है मार्केटिंग चैनल ज़्यादा इफेक्टिव है, यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया। तो जब हम इन्वेस्ट करेंगे तो इसी मार्केटिंग चैनल्स पे इन्वेस्ट करेंगे जिससे हमें ज़्यादा रिस्पॉन्स आएगा। अगला पॉइंट है डेमोग्राफिक रिस्पॉन्स। तो अपने ऑफर्स को जो हमने लॉन्च किया थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट, तो प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने के बाद किस एरिया में बिका, ज़्यादा बिका, इंडिया में ज़्यादा बिका कि ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा बिका या हमारा दिल्ली में ज़्यादा बिक रहा है कि हरियाणा ज़्यादा बिक रहा है, तो इस डेमोग्राफिक रिस्पॉन्स को भी कंपनी नोट करती है। अगला पॉइंट जो है मार्केटिंग रिजल्ट्स, क्या-क्या मेजर्स हमें फेस करना पड़ा या मार्केटिंग रिजल्ट्स को हम कैसे नाप रहे हैं कि जब हमने अपने प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया तो क्या उसके मार्केटिंग रिजल्ट्स आए, हमें बेनिफिट हुआ या हमारा प्रोडक्ट ज़्यादा चला, डिमांड बढ़ा कि सप्लाई बढ़ा, क्या हुआ, सारी चीज़ों को नोट्स करते हैं। अगर डिमांड बढ़ेगी तो हमारे लिए अच्छा है, अगर डिमांड घटेगी इसका मतलब प्रोडक्ट्स लोग पसंद नहीं कर रहे हैं। तो इससे हमें ये समझ में आ जाएगा कि प्रोडक्ट्स को आगे हम मार्केट में चलाएँ कि ना चलाएँ। अगला जो पॉइंट नोट करती है कंपनी, लाइफ टाइम कस्टमर वैल्यू, तो life time value of customer जो है ये इंडस्ट्री यूज करती है कस्टमर के साथ, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसमें की पॉइंट। ये हम अगले आने वाले लेक्चर्स में आपको बताऊंगा। ये आप जान लीजिए बस कि ये की पॉइंट जो है लाइफ टाइम कस्टमर वैल्यू, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी कस्टमर का हम लाइफ टाइम वैल्यू कैलकुलेट करते हैं कि हम उससे कितना प्रॉफिट ले सकें। अगला जो की पॉइंट है, हम अपने कस्टमर को अपने पास कैसे बरकरार रखें, इन चीज़ों को, इन फैक्टर्स को भी हम लोग देखते हैं ताकि कस्टमर हमारे पास छोड़ के ना जाए और नए कस्टमर हमारे पास जुड़ें। अगला जो की फैक्टर है, अपने मार्केटिंग बजट्स को इम्प्रूव करना। कंपनी अपने मार्केटिंग बजट्स को इम्प्रूव करती है। जब हमारे प्रोडक्ट्स अच्छी चलेगी या उसके साथ कौन से प्रोडक्ट को हम लॉन्च करें, कौन से प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करें ताकि हमको और भी प्रॉफिट हो, हमारा जल्दी जल्दी पैसा बनता जाए और सारी चीज़ों को हम मैनेज भी कर सकें। तो मार्केटिंग बजट्स को भी जो है कंपनी मैनेज करती है। आपने कई जगहों पे ऐड देखा होगा फेसबुक या यूट्यूब पे बिट्रिक्स 24, जो कि एडवांस सीआरएम सॉफ्टवेयर है डाटाबेस मार्केटिंग का, जिसमें ये सारे आठों ऑप्शंस मौजूद होते हैं इंडस्ट्रीज़ के लिए, ताकि इंडस्ट्री जो है एफिशिएंटली इस पे वर्क कर सके, अपने परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सके। I hope ये सारे डाटाबेस मार्केटिंग के पॉइंट्स को आप समझ गए होंगे। अब हम लोग समझते हैं दो इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जो कि डाटाबेस मार्केटिंग करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब समझते हैं हम लोग डाटाबेस मार्केटिंग के दो इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, logistical instrument and statistical instrument. Logistical instrument हो चाहे स्टैटिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट हो, दोनों इंस्ट्रूमेंट हम जो हमारे पास डाटाबेस मौजूद है जिसका इस्तेमाल हम मार्केटिंग पर्पज़ के लिए कर रहे हैं, उन्हीं पे हम लोग अप्लाई करते हैं। लॉजिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट जो है हम लोग डेली मार्केटिंग के एनालिसिस के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो डेली हमें डाटाज को निकालना होगा, डाटाज को एनालाइज करना होगा, मैनेज करना होगा और कमर्शियल एक्शंस को देखना होगा कि हमारे पास जो प्रोडक्ट है वो कितने बिके या कितने बचे हुए हैं। इन सब का एनालिसिस हम डेली बेसिस पे करेंगे। और जो डाटा हमारे पास नए कस्टमर पे रिसर्च करके जो हमारे पास डाटा कलेक्ट हुए उनको भी उसमें हम लोग एडअप करेंगे। और जो हमारे पास डाटा पुराने कस्टमर या नए कस्टमर के जो डाटा हमारे पास एक्स्ट्रा डाटा आ गए उनको भी हम लोग अपडेट करेंगे डेली, वीकली एंड मंथली। तो लॉजिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट इन चीज़ों करते हैं। अब जो हमारे पास लॉजिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट है, जब हमारे पास सेल्स मैनेजर आएगा, हम लोग अपडेट इसलिए करते हैं क्योंकि सेल्स मैनेजर हो गया चाहे मैनेजर हो गया, ये आके हमारे डाटास को देखता है, एनालाइज करता है कि आपने कितनी अच्छी मार्केटिंग की है या आप कहाँ पे स्टेबल कर रहे हो। सारे सिचुएशंस को समझ के बड़े मार्केटिंग डिसीजंस लेने के हमें हेल्पफुल हेल्प करता है। तो जितने भी हमारे डाटाज हैं या जितने भी हम मार्केटिंग करते हैं, हमें हेल्प आउट करने के लिए ये मैनेजर डाटाबेस देखते हैं, तो हमें इसे मैनेज करना होता है। और हम लोग लॉजिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट में पर्सनल डाटा इकट्ठा किया जाता है। इस पॉइंट को आप ध्यान से नोट कर लीजिएगा, इसे डायरेक्ट एग्जाम में question आ सकता है कि पर्सनल डाटा को किसमें इकट्ठा किया जाता, किया जाता है, तो ये लॉजिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट में किया जाता है।
स्टैटिस्टिकल डाटाबेस में क्या करते हैं हम लोग, ये कोई मतलब फिक्स नहीं है, डेली हम लोग इसका एनालिसिस नहीं करेंगे। कभी कभी मन किया तो ओकेजनली हम क्या करेंगे, जो हमारे पास खास कस्टमर हैं या हमारे पास जो ग्रुप्स हमारे पास जो हमेशा डेली हमारे पास सामान ले रहे हैं, उनका हम एक सारा डाटा निकाल लेंगे और कुछ की फीचर्स जो हमारे पास मौजूद हैं सबको हम मिक्सअप करके एनालाइज करके एक मार्केट बेस बनाएंगे ताकि हम बड़े मार्केट डिसीजंस ले सकें। इसमें जो नए कस्टमर डाटा हमें इकट्ठा होंगे वो हम ओकेजनली ऐड करेंगे और जो पुराना कस्टमर्स डाटा जो हमें मिलते जाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स हमें मिलता जाएगा कि जो पुराने कस्टमर हैं, कोई कोई है कि ज़्यादा परचेज करने लगा, तो इन सारे डाटा को जो है हम ओकेजनली उनको अपडेट करते रहेंगे। इसमें पर्सनल डाटा को इकट्ठा नहीं किया जाता है। मैंने आपको पहले बताया कि लॉजिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट में पर्सनल डाटा को इकट्ठा किया जाता है और स्टैटिस्टिकल इंस्ट्रूमेंट में पर्सनल डाटा को इकट्ठा नहीं किया जाता है। इन सब पॉइंट्स के आप नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. इस लेक्चर से या पिछले लेक्चर से कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ, पूछ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।